नमस्कार दोस्तों, देखिए राजस्थान में अगर सबसे ज़्यादा अगर कोई प्रचलित कोर्स है तो वो कौन सा है? bstc यानी कि डीएलएड। डीएलएड अपने सबसे ज़्यादा प्रचलित हैं और इसको करने के लिए हर साल प्री डीएलएड यानी कि pre bstc एग्ज़ाम होता है, जिसका लाखों लोग इंतज़ार करते हैं। और देखिए इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के बाद अपने डीएलएड कॉलेज मिलता है और दो साल की डीएलएड करने के बाद हम लेवल वन के टीचर बनने की योग्यता रखते हैं। लेवल वन के टीचर बनने के लिए अपने डीएलएड यानी कि bstc करना अनिवार्य होता है। तो देखिए ये सबसे ज़्यादा प्रचलित क्यों है, क्यों bstc करना चाहते हैं हर कोई? क्योंकि देखिए लेवल वन के टीचर की भर्ती काफ़ी संख्या में आती है। सबसे अधिक अगर देखें तो लेवल वन के टीचर की भर्ती आती है और इसमें कंपटीशन काफ़ी कम होता है। अभी आपने देखा होगा रीट मेंस का लेवल वन का अभी रिजल्ट आया है तो उसमें आप आपके आसपास भी काफ़ी सारे टीचर बने होंगे। तो देखिए सबसे कम कंपटीशन होने के कारण अपने pre bstc एग्ज़ाम इतना चर्चित रहता है। तो देखिए pre bstc की अगर बात करें तो इसके फॉर्म जल्दी शुरू होने वाले हैं इस साल के, और लगभग पच्चीस हज़ार सीटों पर लगभग पच्चीस हज़ार सीटों पर अपने ये bstc के लिए एडमिशन होगा। और लगभग इसमें अगर बात करें तो पाँच से लेकर छः लाख तक फॉर्म आने वाले हैं। पाँच से लग, लगाकर छः लाख तक फॉर्म आते हैं pre bstc एग्ज़ाम के लिए, जिसको राजस्थान में अपने वर्तमान में डीएलएड के नाम से जाना जाता है। तो देखिए इस एग्ज़ाम में अच्छे नंबर के आधार पर आपको कॉलेज मिलेगा और उसके आधार पर आपके डीएलएड होगा और उसके बाद अपने रीट लेवल वन की आपने पात्रता अर्जित कर ली तो आप एग्ज़ाम दे सकते हैं, मेंस एग्ज़ाम अपने जो टीचर बनने के लिए होता है लेवल वन के। तो देखिए इस वीडियो में यही बात करेंगे कि इस एग्ज़ाम की तैयारी कैसे करें ताकि आपका भी ये दो साल में कोर्स होकर नेक्स्ट जो भर्ती आए आपके नेक्स्ट एग्ज़ाम में आप क्वालिफाई कर पाएँ, टीचर बन पाएँ। तो देखिए अगर बात करें इसकी तैयारी कैसे करें तो सबसे पहले आपको समझना होगा। देखिए अगर देखिए इसका एग्ज़ाम पैटर्न, एग्ज़ाम पैटर्न क्या है, तो देखिए एग्ज़ाम पैटर्न क्या है आप सभी को वैसे पता होगा, फिर भी आप देख लीजिए। इसमें क्या क्या पूछा जाता है, एक तो अपने राजस्थान जीके पूछा जाता है, राजस्थान जीके। इसके अलावा अपने हिंदी पूछी जाती है, Hindi, mental ability, teaching aptitude जिसको शिक्षण अभिरुचि भी कहते हैं, और इंग्लिश। ये पांच सब्जेक्ट पूछी जाती है, पांच सब्जेक्ट, और 200 प्रश्न आते हैं। कितने? 200 प्रश्न आते हैं और हर प्रश्न होता है अपने तीन नंबर का, यानी कि 600 अंक के अपने 200 प्रश्न पूछे जाते हैं। और अपने देखा जाए तो तीन घंटे तीन घंटे आपके एग्जाम में समय मिलता है ये पेपर सॉल्व करने के लिए। तो देखिए 200 प्रश्न में कौन कौन से सब्जेक्ट से कितने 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 प्रश्न आते हैं अपने। राजस्थान जीके की अगर बात करें तो 50 प्रश्न आते हैं 150 नंबर के, हर प्रश्न अपने तीन नंबर का है। हिंदी की अगर बात करें तो 30 प्रश्न आते हैं। देखिए हिंदी की जगह आप चाहें तो संस्कृत भी ले सकते हैं, हिंदी की जगह संस्कृत भी ले सकते हैं। तो हिंदी के अपने तीस आते हैं, या फिर हिंदी की जगह आप संस्कृत लेते हैं तो संस्कृत पे संस्कृत के तीस प्रश्न आते हैं। अपने मेंटल एबिलिटी की अगर बात करें तो इसके पचास प्रश्न आते हैं, रीजनिंग के पचास प्रश्न।
टीचिंग एप्टीट्यूड यानी कि शिक्षण अभिरुचि की बात करें तो ये भी 50 प्रश्न आते हैं और इंग्लिश की अगर बात करें तो 20 प्रश्न आते हैं और हर एक प्रश्न तीन तीन नंबर का होता है, तीन तीन नंबर का। तो ये अपने एग्जाम पैटर्न रहता है। और लगभग अगर बात करें तो देखिए पुराने पेपर हैं उसमें से अधिकतर प्रश्न रिपीट हो जाते हैं राजस्थान जीके के। तो देखिए सबसे ज़्यादा अगर आपको ध्यान देना है तो किस पर ध्यान देना है, सबसे अधिक जो स्कोरिंग सब्जेक्ट है, कम समय में अधिक से अधिक नंबर लाए जा सकते हैं, उस पर अधिक ध्यान देना है। जैसे अगर बात करें तो आपका एग्ज़ाम होने वाला है अगस्त में, अगस्त में आपका एग्ज़ाम होगा हंड्रेड परसेंट और सात जून से पहले पहले जहाँ तक संभावना है एग्ज़ाम फॉर्म शुरू हो जाएंगे। तो देखिए अगस्त में अगर बात करें तो अगस्त में अपने जैसे अगर देखें तेरह अगस्त को अपने संडे हैं, तेरह को हैं, बीस को हैं और सत्ताईस अगस्त को संडे हैं। तो इन तीनों डेट को कभी भी एग्ज़ाम हो सकता है। बीस अगस्त या सत्ताईस अगस्त को ज़्यादा संभावना है क्योंकि अधिकतर एग्ज़ाम क्या होता है संडे के दिन ही होते हैं। तो देखिए लगभग आपके पास क्या है, तीन महीने बचे हैं या फिर दो से ढाई महीने बचे हैं। तो इन ढाई महीने में अगर देखें पूरी राजस्थान जीके भी अगर आप डिटेल से पढ़ेंगे तो ये कभी पूरी नहीं होगी, क्योंकि देखिए राजस्थान जीके काफ़ी बड़ी है और अपने समय अपने पास काफ़ी कम है। तो राजस्थान जीके का आपको क्या करना है, पुराने पेपर हल करने हैं। आज तक जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं, चाहे आपने bstc ले लो, पीटीटी ले लो, पीटीटी ले लो, राजस्थान पुलिस, सीईटी, जो भी अपने पुराने पेपर्स हैं उनको सोल्व करना है। तो अधिकांश प्रश्न जो अपने 50 प्रश्न ये 50 में से अगर बात करें तो 35 से 40 प्रश्न तो पिछले प्रश्न रिपीट हो जाते हैं। तो आपको कम समय में ऐसे तैयारी करनी है। क्या करना है, राजस्थान जीके पर आपको विशेष तौर पर ध्यान नहीं देना है। ज़्यादा अगर राजस्थान जीके पर आप ध्यान देंगे तो ये दूसरे सब्जेक्ट छूट जाएगी। राजस्थान जीके के आपको बस पुराने प्रश्न देखने हैं तो ये आपका काम चल जाएगा। और देखिए सबसे ज़्यादा अगर आप अगर आपने राजस्थान जीके पहले पढ़ी हुई है तो आप ढंग से पढ़ सकते हैं, ऐसा कोई नहीं। लेकिन नए स्टूडेंट है अगर आप, तो आपको राजस्थान जीके पर विशेष तौर पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। राजस्थान जीके का आपको पुराने पेपर की कोई भी अगर आपको कोई बुक मिल जाए मार्केट में तो वो ले आनी है। और मैंने भी कई सारे पेपर्स सोल्व करा रखे हैं, पुराने एग्जाम में पूछे गए, तो वो देखने हैं। सबसे ज़्यादा ध्यान किस पे देना है अपने, तो देखिए टीचिंग एप्टीट्यूड, ये आप बिना पढ़े भी अगर जाएंगे तो 50 में से 35 क्वेश्चन तो आराम से सोल्व कर सकेंगे, 35 प्रश्न। क्योंकि देखिए टीचिंग एप्टीट्यूड ऐसा सब्जेक्ट है, बस इसमें पॉजिटिव पॉजिटिव रहना है और एक टीचर के नज़रिए से सोचना है और आंसर देना है, तो अधिकांश प्रश्न सही हो जाएंगे। बस थोड़ा बहुत इसमें कंसेप्ट समझना पड़ता है। तो देखिए शिक्षण अभिरुचि पर आपको ज़्यादा ध्यान देना है। 50 में से आप 40 से 42 प्रश्न सही कर पाएंगे आराम से, अगर थोड़ा बहुत आपने ध्यान दे दिया तो। हिंदी हिंदी 30 प्रश्न है, तो हिंदी को भी आपको विशेष तौर पर ध्यान देना है। 30 में से अगर हिंदी आपने ढंग से पढ़ ली तो 25 से ऊपर प्रश्न आपके सही हो जाएंगे। और देखिए रीजनिंग एक तरह से समझ में आ जाए तो पूरे में से पूरे प्रश्न भी सही हो सकते हैं। तो रीजनिंग भी आपको अच्छे से पढ़ना है। कुल मिलाकर जो ये पांच सब्जेक्ट हैं, पांच सब्जेक्ट में आपको तीन सब्जेक्ट पर पकड़ अच्छी रखनी है, तीन सब्जेक्ट अच्छी कवर करनी है और दो सब्जेक्ट ऊपर ऊपर से पढ़कर चली जानी है, तब भी आपके आ जाएंगे 400 प्लस नंबर। साढ़े चार सौ का आप टारगेट रखेंगे तो 410 420 नंबर तक आपके आ जाएंगे, तो आपका आराम से कॉलेज मिल जाएगा अच्छा खासा। तो देखिए कुल मिलाकर बात यह है कि रीजनिंग ये आप अच्छी कर लीजिए, अगर आप साइंस बैकग्राउंड से हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, और दूसरे अगर आर्ट्स कॉमर्स के हैं तो थोड़ी बहुत आप पढ़ेंगे तो भी आपके समझ में आ जाएगा, इतने ज़्यादा हार्ड नहीं आती हैं। विशेष तौर पर आपको ध्यान देना है टीचिंग एप्टीट्यूड, इसमें बस ज़्यादा पढ़ने लायक कुछ नहीं है, बस थोड़ा बहुत कंसेप्ट समझ लेना। आ, जो भी बुक में अपने अपने क्वेश्चन दे रखे हैं विभिन्न चैनल पर आपको मिल जाएंगे, हमारे चैनल पर चैनल पर भी काफ़ी सारे वीडियो मिल जाएंगे अपने शिक्षण अभिरुचि के। तो पुराने पेपर कैसे आए हैं, पुराने क्वेश्चन कैसे पूछे गए हैं, वो आपको प्रैक्टिस करनी है। और अपने Hindi, mental ability, teaching aptitude ये ध्यान से पढ़ लीजिए। और देखिए मेंटल एबिलिटी आपके थोड़ी आपको अगर लग रही है टफ लग रही है तो आप राजस्थान जी के अच्छे से कवर कर लीजिए। कुल मिलाकर तीन सब्जेक्ट आप अच्छे से कवर कर लीजिए और दो सब्जेक्ट आप ऊपर ऊपर से देखकर चले जाइए। और देखिए इंग्लिश हो सकता है आपको बिल्कुल भी नहीं आए इंग्लिश, तो देखिए इंग्लिश आप बिल्कुल भी छोड़ सकते हैं। अगर आपको लग रहा है इंग्लिश मेरे को बिल्कुल नहीं आ रही है तो बीस प्रश्न आप छोड़ सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि इसमें माइनस मार्किंग नहीं होती है, तो आप तुक्के लगा कर आएंगे तो भी बीस में से चार पाँच प्रश्न तो सही हो जाएंगे। ऐसा नहीं है कि आप बीस प्रश्न के चक्कर में पढ़े और दूसरे प्रश्न भी आपसे छूट जाए, तो ये आपको इस तरह से पढ़ना है। और देखिए सिलेबस क्या है, देखिए पांचवी बार अभी इस एग्ज़ाम की जिम्मेदारी किसको मिली है, पांचवी बार अपने पंजीयक शिक्षा विभाग बीकानेर को मिली है। तो देखिए सिलेबस भी हर बार ये सेम रहता है, जो पिछली बार सिलेबस था वही सिलेबस है। सिलेबस का वीडियो भी आपको मिल जाएगा इस चैनल पर, आप सर्च कर सकते हैं। तो पिछली बार जो सिलेबस था वही सिलेबस है। देखिए सिलेबस में क्या है, अपने सामान्य सामान्य चीज़ें जो अपने जैसे राजस्थान जी के दे रखा है, सिर्फ राजस्थान कल्चर के अधिक प्रश्न पूछे जाते हैं, राजस्थान कल्चर। तो देखिए टॉपिक तो डिवाइड नहीं कर रखा है, लेकिन जो पिछले एग्जामों में प्रश्न पूछे गए हैं उनको आधार रखें तो वो टॉपिक आपको ज़रूर देखने हैं जहाँ से बार बार प्रश्न पूछे जाते हैं। ये पता कब कैसे चलेगा आपको, पुराने पेपर का अगर आप अध्ययन करेंगे, पुराने पेपर मार्केट में आपको काफ़ी सारे सोल्व पेपर मिल जाएंगे। पुराने पेपर जो अपने 2019, 20, 21, 22, चार साल के आप ले आएंगे तो भी काम चल जाएगा। चार साल के पेपर तो आपको कम से कम ज़रूर सोल्व करने हैं, चार से पाँच साल के। तो देखिए पुराने पेपर हल करेंगे आपको क्या फ़ायदा होगा, पुराने पेपर अगर आप, आप सोल्व करेंगे तो आपको पता चलेगा कि किस टॉपिक से किस प्रकार के प्रश्न आ रहे हैं और सबसे ज़्यादा प्रश्न किस टॉपिक से पूछे गए हैं और किस टाइप के प्रश्न पूछे गए हैं, उसका कठिनाई स्तर किस प्रकार का है। ये आपको पुराने पेपर अगर आप देखेंगे तभी आपको पता चलेगा, बाकी आपको पता नहीं चलेगा। तो आपको पुराने पेपर तो विशेष तौर पर सबसे पहले ये काम करना है कि पुराने पेपर आपको हल करने हैं, पुराने पेपर आपको ज़रूर से ज़रूर देखने हैं। और मैंने भी इस चैनल पर काफ़ी सारे पुराने क्वेश्चन जो पुराने एग्जाम में पूछे गए हैं वो क्वेश्चन करा रखे हैं, तो वो भी आप जाकर देख सकते हैं। और देखिए कभी कभी स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि सेफ स्कोर कितना रहना चाहिए ताकि हमें आराम से कॉलेज मिल जाए। तो देखिए ये अपने पेपर के स्तर पर निर्भर करता है। पेपर अगर थोड़ा कठिन है तो साढ़े तीन सौ या फिर तीन सौ सत्तर तक भी हमें कॉलेज मिल जाता है, अच्छा कॉलेज मिल जाता है। और पेपर थोड़ा सरल हो, हो गया तो देखिए चार सौ तक भी ऐसा कभी कभी पेपर सरल आ जाता है कि 400 नंबर पर भी कॉलेज नहीं मिलता है। तो देखिए ऐसे कोई सेफ स्कोर में अपने आप को मत बांधिए आप, जितना आपको समय मिल रहा है उसका भरपूर फ़ायदा उठाइए और जितना आप अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकते हैं उतना आप कीजिए, ताकि अगर पेपर सरल हुआ तो आपके अच्छे अच्छे खासे नंबर आ जाएंगे, आपको आराम से कॉलेज मिल जाएगा। और पेपर टफ होगा, थोड़ा कठिन होगा तो सबके लिए कठिन होगा। अगर आपके साढ़े तीन सौ चार सौ नंबर हैं तो भी आपको अच्छा खासा कॉलेज मिल जाएगा। आप कम से कम टारगेट मान के चलिए चार सौ पचास नंबर मेरे को लाने हैं, तब जाकर आप चार सौ बीस चार सौ दस नंबर तक लाएंगे। तो देखिए चार सौ पचास का टारगेट आपको कम से कम मान के चलना है। तो देखिए ऐसे कोई सेफ जोन में आप सेफ स्कोर मान के मत चलिए, आपको अधिक से अधिक पढ़ना है, जितने नंबर आपसे आ सकते हैं उतना आप जोर लगा दीजिए, उतना आप पढ़िए। क्योंकि देखिए प्री डीएलएड एग्जाम में अगर बात करें, प्री बीएसटीसी एग्जाम में, तो प्री बीएसटीसी में अगर देखें तो लगभग पाँच से छः लाख फॉर्म आते हैं, कभी कभी सात लाख फॉर्म भी चले जाते हैं। और इसके लिए पच्चीस हज़ार सीटों पर इस एग्ज़ाम के माध्यम से अपने क्या होता है, एडमिशन होता है डीएलएड करने के लिए। तो देखिए और मेन एग्जाम की अगर बात करें टीचर बनने के लिए, तो इस वैकेंसी में अगर बात करें तो इक्कीस हज़ार सीटें हैं लगभग। और इसमें पास कितने कितने हुए अपने रीट एग्जाम देकर, रीट में पात्रता कितने कितने लोगों ने अर्जित की है लगभग, तो लगभग दो लाख लोगों ने अर्जित किए हैं। तो देखिए प्री बीएसटीसी एग्जाम में ज़्यादा कंपटीशन है किसकी तुलना में, टीचर बनना का बनने का जो मेन एग्जाम होता है उसकी तुलना में भी अपने इसमें ज़्यादा कंपटीशन है, इसलिए इस कोर्स का ज़्यादा क्रेज़ रहता है, डीएलएड का ज़्यादा क्रेज़ रहता है अपने राजस्थान में। क्योंकि देखिए सबसे कम कंपटीशन अगर देखें तो अपने लेवल वन के टीचर बनने में रहता है, लेवल वन के टीचर बनने में, क्योंकि इसमें सीटें काफ़ी सारी सीटें आती हैं और स्टूडेंट कम होते हैं। क्योंकि देखिए अच्छे अच्छे स्टूडेंट तो पहले ही सेलेक्ट होकर आ जाते हैं प्री बीएसटीसी एग्जाम में ही, जो अपने कम पढ़ने वाले होते हैं, जो नहीं पढ़ते हैं वो पहले ही कट जाते हैं। तो इसलिए जो मेन मेन पढ़ने वाले हैं वही सेलेक्ट हो, होकर अपने बीएसटीसी करते हैं। तो देखिए आपको अच्छा जो अपने समय मिल रहा है उसका अच्छा भरपूर फ़ायदा उठाना है और अच्छे से अच्छे नंबर आपको लाने हैं। ऐसा कोई सेफ स्कोर के दायरे में हमें खुद को नहीं बांध नहीं बांधना है। और देखिए सबसे बड़ा सवाल आपका रहता है बेस्ट बुक कौन सी है अपने, तो देखिए bstc 2023 की अगर बात करें, bstc 2023 की सबसे बेस्ट बुक कौन सी है, तो देखिए मेरा तो यही मानना है कि कोई एक बुक आप ले आइए जिसमें पूरा सिलेबस कवर होता हो, पूरा सिलेबस अगर किसी बुक में कवर हो रहा है तो ऐसी एक बुक आपको लानी है और उसको ही पूरा पढ़ना है।
एक बुक को पढ़ने के बाद ही आपका सिलेक्शन हो सकता है। एक बुक को पढ़ेंगे तो भी आपके 400 नंबर, साढ़े चार सौ नंबर आ सकते हैं अगर आपने ढंग से उसको पढ़ा है, क्योंकि सभी बुक में लगभग समान सा मैटर होता है, थोड़ा बहुत चेंज होता है और मार्केटिंग के अलग अलग तरीके से आपको भ्रमित किया जाता है कि ये बुक ऐसी है, ये अच्छी है, ये थोड़ी ख़राब है। तो देखिए ऐसा कुछ कुछ नहीं है, लगभग समान मैटर होता है। एक बुक आप कोई भी ले आइए, उसको आप दो से तीन बार अच्छे से पढ़ लीजिए। अगर आपने एक बुक कोई ढंग से पढ़ ली और उसके बाद आपको क्या करना है, मेंटल एबिलिटी और हिंदी की अगर आपको समय मिले तो आप अलग बुक लाकर पढ़ सकते हैं। लेकिन पहले क्या करना है, एक कोई भी एक बुक अगर आपसे कवर हो रही है तभी नई बुक लानी है। शिक्षण अभिरुचि की और अपने इंग्लिश की इनकी नई बुक लाने की ज़रूरत नहीं है राजस्थान जीके की, क्योंकि ये काफ़ी सारा मैटर है जो आपको इसमें ही मिल जाएगा। लेकिन जो अपने स्कोरिंग सब्जेक्ट है जैसे मेंटल एबिलिटी, मेंटल एबिलिटी आप एक्स्ट्रा पढ़ना चाहते हैं तो उस एक कॉमन बुक जिसमें पूरा सिलेबस कवर हो रहा है वो अगर अच्छी आपने पढ़ ली तो उसके बाद तो आप मेंटल एबिलिटी की दो दूसरी बुक ला सकते हैं, जैसे रामनिवास मथुरिया की बुक है, और ये भी आपने अगर पढ़ ली तो हिंदी की भी आप कोई अच्छी बुक ला सकते हैं। लेकिन ये दूसरी बुक आप कब लाएंगे, जब एक बुक आपने पूरी पढ़ ली जिसमें पूरा सिलेबस दे रखा है, कॉमन बुक जो आती है अपने आ, कोई भी गाइड, वो आपने अगर पूरी पढ़ ली तभी दूसरी बुक के हाथ लगाना है। क्योंकि देखिए एक बुक अगर आप पढ़ लेंगे ढंग से पूरी तो भी आपके 400 से ज़्यादा नंबर तो 100% आ ही जाएंगे अगर आपने ढंग से पढ़ ली है तो। और देखिए कौन सी बुक सबसे फेमस चल रही है अभी देखें तो, तो देखिए लक्ष्य बुक, लक्ष्य बुक आप ला सकते हैं। एक तो अपने लक्ष्य बुक है, दूसरे अगर देखें तो दक्ष, दक्ष, दक्ष की भी आती है अपने लक्ष्य जो अपने मनु प्रकाशन की है, ये तो हर बार की तरह इस बार भी चल रही हैं वैसे। और तीसरी बुक कौन सी है, RBD पब्लिकेशन की, ये तीन बुक इनके मैं नाम आपको बता रहा हूँ, ये आप ला सकते हैं। देखिए इन तीनों के मैं लिंक भी अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे, दे दूंगा, अमेजन से आप घर बैठे भी मंगा सकते हैं। आपकी सुविधा के लिए मैं इन तीनों बुक के अपने bstc 2023 के ये तीनों बुक लक्ष्य, दक्ष, RBD, इन तीनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पर जाकर आप ऑनलाइन भी घर बैठे मंगवा सकते हैं या फिर आपके नज़दीकी बुक स्टोर पर भी ला सकते हैं, ऐसा कोई इशू नहीं है। तो देखिए इन तीनों में से आप कोई भी ला सकते हैं या फिर आपके दिमाग में अलग बुक कोई आ रही है जैसे फर्स्ट रैंक है, राय है, तो वो भी आप ला सकते हैं, ऐसा कोई नहीं है। लेकिन कोई एक बुक ही पढ़नी है आपको और बार बार उसी को रिवीजन करना है एग्जाम तक। तो देखिए ये थे कुछ महत्वपूर्ण बिंदु जिनको ध्यान में रखकर आप प्री डीएलएड एग्जाम क्वालिफाई करके एक अच्छा कॉलेज, नज़दीक नज़दीकी कॉलेज आप में एडमिशन ले सकते हैं। और देखिए 2 से 3 साल बाद वापस नई भर्ती आएगी, एक अच्छी भर्ती आएगी। तो अगर आपने इस साल एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लिया, डीएलएड में एडमिशन हो गया, तो 2 से 3 साल बाद आपकी जो भर्ती आएगी उसमें आप आराम से एग्ज़ाम दे सकते हैं और लेवल 1 के टीचर बन सकते हैं। लेवल 1 के देखिए bstc किया हुआ कोई अभ्यर्थी है तो बीएड की तुलना में कम बेरोजगार घूमते हैं, क्योंकि लेवल 1 में अच्छी खासी सीटें आती हैं। लेवल 1 में आपने आसपास भी देखा होगा, अभी जो रिजल्ट आया है लेवल 1 का, काफ़ी सारे अभ्यर्थियों का सिलेक्शन हुआ है इसमें लेवल 1 के टीचर में। तो देखिए ये मौका आपको नहीं चूकना है। दो से तीन महीने आपको अच्छी मेहनत करनी है तो आके आपको डीएलएड में एडमिशन मिल जाए, अच्छे कॉलेज मिल जाए आपको, और दो साल बाद आप भी इसमें क्वालिफाई हो जाए लेवल वन के टीचर बनने के लिए। तो देखिए इस वीडियो में बस इतना ही। Pre bstc exam के लिए काफ़ी सारी क्लासेस इस चैनल पर आपको देखने को मिलेगी। तो चैनल पर पहली बार आए तो आप सब्सक्राइब ज़रूर करके जाए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।